तो स्वास्थ्य व्यवस्था वर्तमान सरकार में एकदम कॉमर्शियल होती जा रही है।
दोस्तों, पोल टॉक के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं बैठा हूं लखनऊ के सरोजिनी नगर विधानसभा सीट जो है, जहां से स्वाति सिंह मंत्री हैं और यह इलाका है आशियाना का। और आज हम चर्चा करेंगे कि लखनऊ जो 10 सालों में कितना आगे गया, बसपा, सपा और भाजपा की सरकार की समीक्षा करनी चाहिए हमें, क्योंकि तीनों पार्टियों को लोगों ने फुल मेजॉरिटी में सरकार बनाने का अवसर दिया था। तो आज लखनऊ के बारे में चर्चा करना चाहूंगा, क्योंकि लखनऊ में जो सरकार होती है उसका संदेश यहीं से जाता है कि लखनऊ से संदेश आया है, वो गांव तक जाता है। तो आज पोल टॉक में हमारे साथ कुछ मेहमान हैं जो लखनऊ के रहने वाले हैं और लखनऊ को बहुत सालों से देख रहे हैं। तो आज लखनऊ की मूलभूत सुविधाओं पर और जो यहाँ पर बदलाव हुआ है, जो होना चाहिए था, उस पर आज हम चर्चा करेंगे। तो आज हम चलते हैं इनके बीच में और इनसे सीधी बातों को जानते हैं कि किस पे क्या काम होना था और किस पे नहीं हो पाया। हमारे साथ मौजूद हैं सौरभ जी, और सौरभ जी आपको बताएंगे कि लखनऊ में इन्होंने अपने जीवन में 10, 12, 15 सालों में जो पॉलिटिकल चेंज यहाँ हुआ, सरकारें बदली, उनका क्या असर पड़ा। सौरभ जी, पोल टॉक के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है और आप बताएं कि आपको लखनऊ में जो बदलाव हुआ आपको कितना अच्छा लगा या और क्या होना चाहिए था।
नहीं, जिस हिसाब से बदलाव होना चाहिए था वो तो नहीं हुआ। और सरकारें भी बहुत सारी आई गई, ज़्यादातर तो बोर्ड बदलता रहा, सरकारें तो कभी उत्तर प्रदेश सरकार तो बन ना पाई उत्तर प्रदेश में। लेकिन हाँ, यह है कि बीजेपी के टाइम में बड़ी निराशा हुई, जितनी उम्मीद हम लोगों ने की थी वो तो बिल्कुल पूरी नहीं हुई। और Yogi Adityanath जी से जितनी उम्मीद की गई थी वो भी नहीं पूरी हुई।
लखनऊ में शिक्षा, स्वास्थ्य और जैसे पार्क है, होटल्स हैं, ट्रैवलिंग है, मेट्रो आई यहाँ, लोगों का मेट्रो आई है, मेट्रो
मेट्रो मेट्रो जो आई वो बीजेपी नहीं लेके आई थी, मेट्रो तो अखिलेश अखिलेश यादव लेके आए थे। तो अखिलेश यादव के टाइम में जितना काम हुआ वो तो उसके अलावा हुआ नहीं, फिर उसके बाद से हुआ नहीं।
मतलब जो 2012 से 2017 17 से जो काम होना चाहिए था वो काम नहीं दिख पा रहा है लखनऊ में।
जी नहीं, वो बिल्कुल नहीं हुआ। और अखिलेश यादव जी के टाइम में काफ़ी काम हुआ उत्तर प्रदेश में, लखनऊ में। आपका
स्वास्थ्य में आपको क्या फेस करना पड़ रहा है? जो चीजें पहले होती थी उसमें स्वास्थ्य में क्या बदलाव आ गया है नई सरकार?
स्वास्थ्य में भी निजीकरण कर दिया गया लोहिया अस्पताल का।
सौरभ जी ने बताया है कि लखनऊ में स्वास्थ्य की सेवाओं में जो जिस तरह से निजीकरण किया गया, लोहिया अस्पताल के बारे में बहुत सारी बातें हैं। आज उसी बात को, जैसे सौरभ जी ने बताया, इसी बात को मैं आगे बढ़ाता हूं अमित जी के पास, और वो आपको बताएंगे कि लोहिया में किस तरह से निजीकरण का जो असर पड़ा है उसका क्या लोगों को झेलना पड़ रहा है।
तिवारी एप्पल कंपनी के मैनेजर हत्या हुई थी, गोली लगी थी।
उनको वहाँ ले जाया गया था, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। इंस्टीट्यूट में ले जाया गया था, इंस्टीट्यूट वालों ने मना किया कि इस तरह के केस हम नहीं लेते हैं, उसको आप चिकित्सालय में ले जाइए। चिकित्सालय में उनका इलाज हुआ, इलाज के दरमियान मौत हो गई। यदि इस तरह की चिकित्सा व्यवस्था रहेगी कि हमारे यहाँ इमरजेंसी ट्रामा केस नहीं लिए जा सकते निःशुल्क में, तो हमारे एक जन साधारण व्यक्ति को कैसे इलाज मिलेगा या आकस्मिक समय कैसे इलाज मिलेगा? रात के दो बजे किसी का एक्सीडेंट हुआ, वो पैसे की कहाँ व्यवस्था करेगा? कम से कम उसको इलाज तो तुरंत मिल जाना चाहिए, पैसा बाद में भी मिल सकता है अस्पताल को, लेकिन ऐसी व्यवस्था ठप कर दी गई। तीन व्यवस्था थी एज अ प्राइवेट की तरह इलाज होता था, जिसको आज के डेट में पूरा बंद कर दिया गया। और ये एक कहीं ना कहीं बहुत बड़ा घोटाला भी है। लिखा पढ़ी में एक नया मेडिकल कॉलेज में तैयार हुआ, जिसके लिए नई बिल्डिंग खरीदी जाती, बनाई जाती है, सारा कुछ व्यवस्था होती है, जो कि उनके पास ऑलरेडी था। राम मनोहर चिकित्सालय को मर्ज कर दिया जब लोहिया चिकित्सालय में, उसी की बिल्डिंग को लिखा पढ़ी में बता दिया कि ये बिल्डिंग हमने बनाई है, और ये कम से कम 2000 करोड़ का एक घोटाला है। हमने राम मनोहर लोहिया चिकित्सालय में ओपीडी में गए, पर डे के पेशेंट रिकॉर्ड देखे, कम से कम चार से पाँच हज़ार पेशेंट ओपीडी में आते थे। आज की डेट में वह मरीज भटक रहे हैं, सिविल चिकित्सालय जा रहे हैं या फिर बलरामपुर जा रहे हैं, वहाँ वर्कलोड बढ़ गया। यही हाल बलरामपुर में इन्होंने अभी हाल ही हाल किया है कि वहाँ पे आपकी उसको डायलिसिस निःशुल्क होती थी एक समय, अब क्या किया है, पीपीपी मॉडल के तहत एक कंपनी को दे दिया है जिसका सोलह सौ रुपये चार्ज लेते हैं और डायलिसिस होती है। तो स्वास्थ्य व्यवस्था वर्तमान सरकार में एकदम कॉमर्शियल होती जा रही है।
मेरा नाम प्रताप चंद्रा है। दरअसल सरकार का काम क्या होता है? सरकार का काम होता है कि जनता को सुरक्षा, स्वास्थ्य और शिक्षा, यही तीन चीज़ मुहैया करा सकते हैं, कराना चाहिए। अब भाई लोगों ने क्या किया कि शिक्षा की तो बातें ख़त्म कर दीजिए, क्योंकि शिक्षा की तो ये लोग अभी कल स्वास्थ्य शिक्षा मंत्री ने ज्ञान बांटा है, आप सबने सुना होगा कि अरे स्वेटर क्या बांटना है, स्वेटर तो एक जनवरी के बाद पहना जाता है। तो चचा को मालूम ही नहीं है कि एक जनवरी के बाद पहना जाता है कि उसके पहले पहना जाता है। उसके बाद बताएंगे चौदह को तो खिचड़ी ख़त्म हो जाती है, अब तो ठंडा ख़त्म, अब क्या ज़रूरत है स्वेटर की। ये काम पिछली बार भी जो स्वास्थ्य मंत्री थी मैडम, उन्होंने नारा लगाया था और शपथ ग्रहण किया था गीता के ऊपर हाथ रख करके, जैसे किया जाता है कि मैं ईश्वर की सौगंध खाती हूँ, तब तक शाल नहीं ओढ़ूंगी जब तक बच्चों के वो तन पे स्वेटर ना आ जाएगा। डेढ़ सौ स्वेटर आए थे, डेढ़ सौ स्वेटर बटे, उसके बाद उनका तन ढक गया उस साल से और उसके बाद मौज में रही। उसके बाद लौटा नहीं दूसरा लाट स्वेटर का। तो ये स्थिति है शिक्षा की। दलिया वलिया तो ये तो सब बहुत कॉमन हो गया है कि पकड़ा गया। और भाई लोग विश्वास करते हैं, भाजपा का विश्वास प्राइवेट में है, प्राइवेट शिक्षा दे दो, प्राइवेट अस्पताल दे दो। अस्पताल की स्थिति अभी अमित जी ने बताया, इन्होंने बेचारे बहुत एक लाख पर मंथ जिस अस्पताल में लोग निःशुल्क इलाज कराते थे, उस अस्पताल का बोर्ड उतारा गया और दूसरा बोर्ड उसी पर लगा दिया गया। कागज में दिखाया गया कि नया बनाए हैं। चिढ़ इतनी है कि लोहिया नाम था तो इसलिए लोहिया से तो भैया चिढ़ है। सावरकर होता तो ठीक था, मुखर्जी होता तो ठीक था, अटल होता तो ठीक था, लोहिया अब मतलब गजब की राजनीति का पहलू आ गया है कि भाई लोगों ने लोहिया नाम के चक्कर में उसको उतार करके उसी पे बोर्ड चढ़ा दिया और उसको बना दिया पीजीआई के तरीके से, यानी कि हर इलाज ढाई सौ रुपए का पहले पर्चा बनेगा, then जो भी पीजीआई में होता है। अब एक लाख लोग जो उस इलाके के हैं वो क्या करेंगे? आप पीजीआई एक नहीं सौ बनाओ, डेढ़ सौ बनाओ मेडिकल कॉलेज, तुम अलग से बना लेते, कोई रोक नहीं थी। मैं तो ये कह रहा हूं कि जितने जिले में अस्पताल हैं उन जिले अस्पतालों को मेडिकल कॉलेज बना दो, हर जिले अस्पताल को बना दो, हमें कोई दिक्कत नहीं होगी और अच्छा होगा, लोगों को इलाज मिलेगा, नजदीक में इलाज मिलेगा। एक तरफ वहां दिल्ली में देख रहे हैं मोहल्ला क्लिनिक हो रही है और यहाँ गोमती नगर का बंद कर दिया, अब गोमती नगर वाला जाएगा शहर क्लिनिक हो गई है, मतलब इस शहर का जाएगा दूसरी शहर में इलाज कराने। ये तो रही स्वास्थ्य की बात, शिक्षा का मैंने बता ही दिया, सुरक्षा की तो हम बता ही नहीं रहे हैं क्योंकि अभी तो छाती पीट पीट करके ये अंधभक्त ही चिल्ला रहे हैं। में फेल है, बस एक काम किया है इन्होंने कि ट्रेन की पटरी हमारी होगी, ट्रेन हमारी होगी, पैसा वसूलेगा तेजस का दूसरा प्राइवेट। ये प्राइवेट करने में उस्ताद हो गए हैं। इनको ये नहीं समझ में आता है कि अपनी सरकार क्यों चला रहे हैं, वो भी प्राइवेट आदमी को एक ऑक्शन नीलामी निकाल देते तो हम लोग बैठ करके सरकार चलाते, कोई और बैठ करके सरकार चलाता जो सरकार चलाने में निपुण होता। ये लोग जाके मठ वठ चलाते, झूठे मठ वालों को, मठ वालों को जब देंगे सरकार चलाने के लिए तो क्या होगा भाई? मान लीजिए कि मैं एक छोटा सा उदाहरण दे दूं कि हमें कैप्टन बना दिया गया जहाज का, अब पता चला कोई दौड़ता हुआ आया, कैप्टन साहब वो जहाज में एक छेद हो गया है, पानी घुस रहा है, तो हमारे जैसा नॉन टेक्निकल आदमी होगा तो यही बोलेगा एक और छेद कर दो, निकल जाएगा पानी। ये तीनों चीजें इन लोगों की स्थिति है। जहां तक सवाल पिछले दस सालों में लखनऊ का है, निश्चित रूप से लोग आज के डेट में मायावती को पसंद करते हैं, कहते हैं लॉ एंड ऑर्डर बिल्कुल ठीक है, और वास्तव में बात बिल्कुल दुरुस्त है। वो अकेले दम पे काम करती थी। भ्रष्टाचार की जहां तक बात है तो वो तो सबने किया है। इनकी चूंकि अभी ढोलक मढ़ी हुई है इसलिए टन टन बज रही है, जिस दिन ये भी जाएंगे ना इनका भी आ जाएगा जांच में, तो पता चलेगा कि उसमें मछली में घोटाला हो गया, टटली में घोटाला हो गया, गैया में हो गया, गोबर में हो गया, सब में घोटाला निकलेगा, गाय गोबर सब में निकलेगा, गौशाला से लेकर के और बनवाई तक।
बा, बाबा जी ने एक काम और अच्छा किया है, नामकरण जो जो इनका जो इनका पेशा था।
हाँ, इनका इनका पेशा है भाई। हाँ,
हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने एक काम बहुत अच्छा किया है जिसकी मैं सराहना करता हूँ, जिसके वो योग्य थे, वो नामकरण करना। इन्होंने शहर शहर जाके उसके नाम बदल दिए, जैसे इलाहाबाद का प्रयागराज कर दिया।
इसमें उस्ताद
इसमें जिस जिस काम में वो निपुण थे वो उन्होंने बखूबी किया, उसमें उन्होंने कहीं से कोई हिला हवाली नहीं की।
गड्ढा तो मुक्त हो ही नहीं रहा
गड्ढा गड्ढा तो गड्ढा युक्त तो, तो करवा ही दिया है।
अच्छा वो तारीख देते हैं, तारीख पे तारीख, तारीख। तो अफसरों को कहते हैं इस तारीख तक गड्ढा मुक्त हो जाना चाहिए,
हाँ हाँ, तारीखें तारीखें उन्होंने बहुत सारी दे दी लखनऊ को, लेकिन गड्ढा मुक्त, गड्ढा युक्त ही है, गड्ढा मुक्त नहीं हो पाया अभी तक।
कर भी ना पाएंगे।
एक एक सुनने में आया पूर्वांचल एक्सप्रेस बनने जा रहा है, वो कब बनेगा वो तो भगवान मालिक है।
और सफाई
उसका भी नामकरण है और जितने एक्सप्रेस बने हुए उसको जोड़ देंगे बस।
हाँ हाँ, नहीं तो उसमें तो बात हो गई ना कि उसमें वो निपुण है, उसमें निपुण है तो वो काम वो बढ़िया करते हैं।
सफाई के नाम पे लखनऊ की स्थिति देख ही रहे हैं कितनी गंदगी है,
बहुत सबसे बहुत बहुत साफ सुथरा है लखनऊ, तो लखनऊ की कोई कोई ऐसा क्षेत्र नहीं जहाँ पे गंदगी ना आपको मिले।
अंबार लगा हुआ गंदगी का।
नहीं, इसमें कोई दो राय नहीं है। पिछली बार की जो सरकार थी, अखिलेश की सरकार, वो, वो निश्चित रूप से लुटेरे तो हैं ही हैं सब, वो तो जितने पार्टी वाले हैं सब लुटेरे हैं, कोई कम कोई ज़्यादा। तो मतलब आप इतने कह सकते हैं कि भैया थोड़ा आराम है, थोड़ा ज़्यादा आराम है, लुटेरे तो सब हैं। अब कमाएंगे सब दस हज़ार करोड़ का ग्यारह हज़ार करोड़ में बनवाएंगे, एक आध हज़ार करोड़ उनके पार्टी के खाते में आएगा, वो तो ठीक है। लूट सब रहे पर कुछ किया भी था उसने, जैसे आगरा एक्सप्रेसवे भी ठीक किया उसने, बनवाया। अब मेट्रो बनवाया, मेट्रो छः हज़ार करोड़ की टुनटुना लखनऊ में ज़रूरतें नहीं थी। छः हज़ार करोड़ में बहुत सारी चीज़ें थी, शिक्षित रोजगार गारंटी लागू कर सकते थे, पर उसमें कहाँ से कमीशन मिलता। और तो और ये चचा लोग प्राइवेट, एक घोटाला समझिए, भाजपा गवर्नमेंट का सबसे बड़ा घोटाला जो मुझे दिखाई देता है, एक लड़के को कौशल योजना में पैंतालीस हजार रुपया प्राइवेट कंपनियों को देना पड़ता है, टाटा बिरला महिंद्रा जो भी प्रशिक्षण देते हैं। पैंतालीस हजार में उनका ठेका होता है कि बच्चे को तीन महीने में कौशलेंद्र बनाओगे, कौशलेंद्र बना करके इनको नौकरी सुनिश्चित करोगे। अब वो सब क्या करते हैं कि उनको कौशलेंद्र बनाने का सर्टिफिकेट जारी करते हैं तीन महीने में, अपना बच्चे का तीन महीना जाया जाता है और गवर्नमेंट का पैंतालीस हजार रुपये आना होता है, और उस बच्चे को कौशलेंद्र बना करके मॉल वगैरह में कहीं नौकरी दिलवा देते हैं। तभी तक वो बच्चा नौकरी करता है जब तक इनका पेमेंट रिलीज ना हो जाए पैंतालीस हजार। जैसे इधर पेमेंट रिलीज हुआ उधर बच्चा फिर से घूम रहा है बाजार में। अब सवालिया निशान तो यह है भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ी कौशलेंद्र योजना कि अगर तुमने पैंतालीस हजार रुपए लेकर के बच्चे का तीन महीना लेकर के उनको सर्टिफिकेट दिया तो अब बाजार में क्यों घूम रहा है? उसको तो कहीं नौकरी में एडजस्ट करने का वायदा था।
ये इतना बड़ा घोटाला है कि पैंतालीस हजार में से कितना पार्टी के फंड के पास जा रहा है, कितना अधिकारी के पास जा रहा है, इसका कोई मतलब रेट बढ़ गया। चूंकि वैसे ही होता है, जैसे जितना सख्त अधिकारी होगा उसके रेट उतने बढ़ जाते हैं। जैसे सौरभ जी क्या कह रहे थे, कुछ कह रहे थे आप?
अब बात एक बार और कर लेते हैं चिकित्सा व्यवस्था व्यवस्था की।
हाँ हाँ
जी।
अभी हाल ही हाल में लागू हुआ है, अभी हाल ही हाल में लागू हुआ है जन औषधि केंद्र, अगर सुना हो आप लोगों ने नाम जन औषधि केंद्र, वहाँ पे दवाइयाँ जो हैं बहुत सस्ती मिल रही कहा जा रहा है, लेकिन उनकी क्वालिटी क्या है, बिल्कुल बेकार है।
हाँ हाँ हाँ, सही सही, बहुत बढ़िया विषय, विषय बढ़िया है,
जब जन औषधि की व्यवस्था नहीं थी उसके पहले ब्रांडेड कंपनी की दवाइयाँ, पेटेंट दवाइयाँ निःशुल्क मिलती थी उन्हीं चिकित्सालयों में। आज बेकार क्वालिटी की दवा भले मिल रही है दस रुपये बारह रुपये, लेकिन उसकी कोई क्वालिटी नहीं है।
जिसको जेनरिक मेडिसिन नाम
जो भी कहते हो मुझे नहीं पता उसके बारे में, लेकिन आप ये सोचिए पहले निःशुल्क मिलती थी पेटेंट कंपनी की, अच्छी कंपनी की दवा।
जेनरिक है।
एक जो सर्टिफाइड कंपनी होती थी, नाम अगर आप लोग जानते हो तो बता सकते हैं, एल्केम है जो भी है।
हाँ, फाइजर है, एल्केम है,
और आज जो है मेड इन लखनऊ दवाइयाँ मिल रही हैं, कोई भी घर में बनाता है उस प्रकार की दवाइयाँ लगभग मिल रही, वहाँ से खरीद लो, हर
और बगल में दुकान खोल दिए कि जाके वहां से खरीद लो, मतलब निःशुल्क नहीं है। पहले फाइजर की, एल्केम की, ल्यूपिन की, सिप्ला की फ्री मिलती थी, अब गुरु राम, कतवारू राम, बुधन प्रसाद एंड कंपनी की जो जेनरिक है वो दस रुपए बीस रुपए में मिलेगी।
सारी दवाई फ्री मिलती।
वारे विकास, ऐसा विकास, मतलब अच्छा, असल में हम लोगों भी मूर्ख हैं, हम वास्तव में मूर्ख हैं। मूर्ख क्यों है कि उन्होंने कहा कि सबका साथ मेरा विकास, हम लोगों ने समझ लिया कि मेरा विकास मतलब मैंने अपना विकास समझा, और भाई लोगों ने तो बताया था कि उनका विकास होगा, मतलब सबका साथ मेरा विकास। उन्होंने विकास किया, कोई उसमें दिक्कत नहीं, हम लोग गलत समझ बैठे, तो अब इसमें क्या
वो परिभाषा हम लोग समझ नहीं पाए शुरू में।
और जनता भी देखिए कितना खुश है कि जन औषधि केंद्र में दवाइयाँ सस्ती मिल रही। वो भूल गए कि निःशुल्क दवाइयाँ अच्छी थी, पैसा दे के क्या चीज़ मिल रहा है, आप ये देखिए।
नहीं, जनता को तो जो प्रमोट जो कहा जाता है वो सुनती है, समझती है। भाई ब्रांडेड दवाई फ्री मिलती थी, आज ब्रांडेड दवाई को तो छोड़ दीजिए, जेनरिक दवाई दस रुपए में मिलती है। गुरु राम वाली, Guru Ram and company, Changamal and sons, इस तरीके की जो दवाई कंपनियां खुल गई हैं, उनकी दवाइयां औषधि केंद्र में हैं। और इतना बढ़िया ये लोग पुलिंदा में उस्ताद हैं बताने में कि जनता भी उसको सुनती है। करे भी क्या जनता, इन लोगों की व्यवस्था जो है।
और एक व्यवस्था और देखिए सरकारी चिकित्सालयों की, कि व्यक्ति जाता है पर्चा बनवाता है, पहले तो दो तीन घंटा जो भी लगे लगेगा पर्चा बनवाएगा, उसके बाद फिर लाइन लगाएगा डॉक्टर के चैम्बर में कि कितनी देर में मेरा नंबर आएगा, वहाँ दो घंटा लगेगा, करीब कुल मिलाकर चार घंटे में वो डॉक्टर के पास पहुँच पाता है।
हाँ,
डॉक्टर लिखता है क्या, पैरासीटामोल और वो दवा,
पैरासीटामोल, हाँ, पंद्रह रुपए वाली जेनरिक।
वो भी जेनरिक दवा, वो भी पैसे से लेता है जाके, वो क्वालिटी खराब, कहने का मतलब चार घंटा उसका वेस्ट होता है कि इतना ज़रूरी टाइम चार घंटा वेस्ट किया, पाया क्या, पैरासीटामोल।
अमित, हम तो कह रहे हैं कि सरकार ये प्राइवेटाइज कर दें, सरकार को दे दें प्राइवेट हाथों में, ताकि
हाँ हाँ,
ठेका पट्टा कर दें।
ठेका पट्टा कर दें, नीलामी कर दें, मतलब ये पूरा टेंडर निकाल दें, जो बढ़िया सरकार चलाने का वायदा करे उसको दे दें और अपने बैठ करके देखें सत्ता में।
उसको दे दे, वो ज़्यादा सही है।
अब है भैया लखनऊ का हाल क्या कहा जाए।
लखनऊ की तो स्थिति
नहीं, वही बता दीजिए कि सरकारें बोर्ड बदलते चले गए, सरकार
तो बोर्ड तो
सरकारें नहीं बदली, काम
भारत सरकार
बोर्ड
वही रहा,
भारत सरकार या प्रदेश सरकार आज तक नहीं बन पाई।
भाई ब्रिटिश सरकार उतरा, ब्रिटिश सरकार के उतर करके कांग्रेस सरकार, भाजपा सरकार, अखिलेश सरकार, वो सरकार, योगी सरकार,
और जब तक ये चुनाव चिन्ह रहेगा तब तक कुछ होना नहीं।
तब तक कुछ नहीं होना,
कुछ नहीं, सब ऐसे हैं, सब ब्रांडेड कंपनियां हो गई हैं और ऐसे ही चलेगा। क्या कर सकते हैं, किसी की वो है नहीं इच्छा कि देश के लोगों के लिए काम करे। सब अपने अपना विकास, सबका साथ, साथ तो सबका लेंगे, विकास अपना करेंगे।
मैदान में आएगी जब उनके अपने विधायक
अठहत्तर महिलाएं हैं संसद में, बोलने की हिम्मत नहीं हुई। कल स्मृति ईरानी कूद कूद करके बोल रही थी, क्या किसके ऊपर बोल रही थी? राहुल के ऊपर, राहुल के ऊपर चिल्ला रही थी पॉलिटिकल स्टंट के लिए, लेकिन नारी के सम्मान में कब निकली नहीं एक एक खाली जया भादुड़ी जी बोली थी, बकिया किसी ने बोला नहीं, सांस निकली नहीं।
कोई नहीं बोला।
तो ये तो पॉलिटिकल स्थिति है, क्या कर सकते हैं। जैसे है भैया वैसे जी लो, चुप्पे से घर में रह करके। यही है लखनऊ।
और सुरक्षा के बारे में क्या कहा जा सकता है लखनऊ
वो तो आप बताइए, सुरक्षा तो आप ही बता सकते हैं क्योंकि आप ज़्यादा पला पड़ता है आपका।
उसमें उस, उसमें तो आप देख ही रहे हैं हत्याएं लगातार शहर के ही।
इसलिए तो आपको मौका दिया गया था ना।
अगर तीन पूर्ण बहुमत सरकारों का तुलना किया जाए उत्तर प्रदेश की, बसपा, सपा और भाजपा की अभी तक के कार्यकाल में, तो मेरे हिसाब से तो बसपा सही है।
हम्म। बसपा नो डाउट।
बसपा नंबर एक, समाजवादी पार्टी नंबर दो, और इसका तो कोई नंबर ही नहीं है, हमारे नंबर देने के लिए है नहीं असल में।
आ, इसका तो अभी कोई नंबर ही नहीं है मेरे, हम्म, क्योंकि इन्होंने अभी तक कोई ऐसा नया काम कुछ जारी नहीं किया है जो करना चाहिए जनता के लिए, किया ही नहीं कोई नई स्कीम
जीरो जीरो भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा। सही बात है।
घोटालेबाज कितने हैं कि पॉइंट फाइव परसेंट जो सेस लेते हैं वो भी गायब हो गया। स्वच्छता अभियान वाला एक डिब्बा कूड़े का दिखा दीजिए शहर में कहीं रखा हो,
नहीं रखा हुआ है।
क्यों नहीं है? शौचालय कहीं बना?
नहीं, जहां रखे भी गए हैं वहां इन्हीं इन्हीं के रिप्यूट के वे जमादार जो रात में उठा ले जाते हैं,
ये समझ लीजिए कि शौचालय के पैसे जो सेस होते हैं, सेस का मतलब कि कहीं और नहीं खर्च हो सकता है। आप किसी मार्केट में भूतनाथ, गोमती नगर, यहाँ आलमबाग, किसी महिला को अगर बाथरूम आ जाए, ये चुनौती देता हूं कि कहीं कहां जाएगी वो।
उसी मद में खर्चा होगा।
एक शौचालय इन लोगों ने नहीं बनाया है। ये इतने घोटालेबाज हैं कि एक शौचालय के नाम पे पैसा हमसे वसूले हैं, एक शौचालय इन्होंने बनाया नहीं है।
नहीं, और जहां बने हैं तो उसके अच्छे खासे पैसे लिए जा रहे हैं।
नहीं तो कहाँ वहां पैसा भी पांच रुपया लेकर के दे दें तो ठीक है, वो तो गायब कर दिया वहां। हजरतगंज में दो था, वही है। आलमबाग में कहाँ है, भूतनाथ में कहाँ है, गोमती नगर में कहाँ?
नहीं, वो तो आलमबाग में नहीं है, भूतनाथ में नहीं है, गोमती नगर में नहीं है।
तो सबसे ज्यादा तो पब्लिक वहीं रिहायशी इलाके में रहती है। हजरतगंज में कौन जाता है? हजरतगंज में जो जाता है गाड़ी से जाता है, अपना निकल जाएगा आगे। तो ये स्थिति शौचालय की है। कुल मिलाकर के फेल्योर सरकारें हैं। ये वाली तो सरकार बहुत ही बे, बेकार है, जिसके लिए बदलाव किया गया था। अब आगे की आगे बढ़िया कुछ करेंगे तो बता देंगे। हाँ, एक काम इन्होंने योगी जी ने बढ़िया किया है, उसका मैं तारीफ करूंगा, और वो ये है कि जो रेड़ी पटरी वाले हैं उनको वेंडिंग जोन 2014 एक्ट का जो है उसको इन्होंने लागू किया है।
यहाँ मैं आपको काटना चाहूँगा, उस पर चालान भी कर दिया फिर से।
कैसे?
अभी परसों ही सारे जो लोग बंधु के पास लगे हुए हैं रेड़ी पटरी वाले, फूल वाले, सबके पंद्रह पंद्रह सौ रुपये के चालान काट के चले गए कि दुकानें हटाओ।
नहीं तो वेंडिंग जोन में दे रहे हैं ना।
वो वेंडिंग जोन नहीं दिया हुई दुकानों को हटा दिया, चालान काट के दी हुई दुकानों को हटाया।
अच्छा।
अभी हाल ही हाल की मैं परसों की खबर बता रहा हूँ। ये सब जितने वहाँ पे।
हाँ तो ऐसा ही है।
ये जो चर्चा आप देख रहे थे ये आशियाना में हम बैठे हुए थे, लेकिन जब चार बाग से आप गोमती नगर की तरफ आएंगे तो लोहिया द्वार आपको दिखेगा और लोहिया द्वार पूरी तरह से वीरान पड़ा हुआ है, क्योंकि वह काम जो हुआ था वो सपा सरकार में हुआ था। लेकिन लोहिया पार्क में जब आएंगे तो लोहिया पार्क पूरी तरह से गुलजार है। तो भाजपा सरकार ने ढाई साल में न तो एक पार्क बनाया है, न पार्क का मेंटेनेंस किया है, और जो गेट बने हुए थे, अधूरे गेट जो थे, उनको भी बेहतर नहीं किया है। जबकि लोहिया और अंबेडकर के नाम पे मोदी जी या उनके जो और पार्टी के लीडर्स हैं वो बड़ी बड़ी बातें करते हैं। तो जो काम अधूरे थे उसको पूरा नहीं किया गया है और कोई नया काम भी नहीं किया गया है। लखनऊ की हकीकत यही है। गोमती नगर को लोग, मायावती की जब सरकार थी बसपा की, तो गोमती नगर को लगभग उन्होंने ही पूरी तरह से बसाया था। लेकिन अब गोमती नगर के लिए न तो कोई नया काम हो रहा है और न कोई नई योजना आ रही है। तो लखनऊ की चर्चा आपको फिर लगातार मिलती रहेगी। अभी तो ये शुरुआत थी और ये शुरुआत की गई थी मंत्री जी के इलाके से, जहां से महिला बाल विकास मंत्री हैं स्वाति सिंह जी। तो स्वाति सिंह के इलाके की बात आपने सुन ली है, शिक्षा, स्वास्थ्य और बाल विकास की जो बातें थी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट, शेयर, लाइक जरूर करें और आप वेट करें, आपको लखनऊ के सभी क्षेत्रों की जानकारियां जल्द ही मिलने वाली हैं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।